हाँ दोस्तों, Rajwant Singh Mohali, real estate mentor and author, motivation speaker. आज का टॉपिक एक केस स्टडी के ऊपर है। केस स्टडी भी क्या है, हम कोई रजिस्ट्री करवानी है हमने, तो रजिस्ट्री करवाने के लिए जब हम गए तो वो जहाँ जो आदमी डील कर रहे थे उसमें, तो वो बताने लगे कि ये इस तरीके से इनका मतलब एरिया निकलता है, मतलब शेयर उनके इस हिसाब से निकलते हैं, जबकि सच्चाई कुछ और थी। ये टोटल लैंड है जो 54 मरला लिखी है मैंने। 54 मरले को यदि हम एक मरले में 30.25 स्क्वायर यार्ड होते हैं, 30.25 स्क्वायर यार्ड को हमने यदि चौवन से मल्टीप्लाई करें तो 1633 स्क्वायर यार्ड बन जाता है इसमें। तो इसमें ये दो बंदों के नाम थी, सोहनलाल और स्वरूपचंद जी। ये मैंने कुर्सीनामा फैमिली ट्री लिख दिया इसका। इनके लीगल हेयर हैं जो ये है, तीन लिखे मैंने, A B C D E F G H I और J K L M N O P O, ये छः लीगल हेयर हैं। अब जो शेयर है इनका जो रेवेन्यू रिकॉर्ड में है वो इस हिसाब से है, इनका चार बंदों का एक बटा आठ, ये पांच बंदे हैं, पांच का फिर एक बटा आठ, और जो छः बंदे हैं छः का है तीन बटा चार, या मैंने लिख दिया छः बटा आठ, क्योंकि एक पर आना चाहिए ना, एक एक ये छः आठ, आठ बटा आठ है, पूरी की पूरी ज़मीन उनके नाम पे आ गई। तो उनको जो मुगालता लग रहा है, गलती ये लग रही है कि ये जो पंद्रह बंदे हैं इसमें पंद्रह बंदों को बराबर आएगी ज़मीन, जबकि ऐसा नहीं है, क्योंकि एक बटा आठ में एक बटा आठ को तो वैसे ही हम मल्टी वो करें, यदि सौ को आठ से करें तो साढ़े बारह, इसका शेयर साढ़े बारह परसेंट बनता है, साढ़े बारह परसेंट इसका भी साढ़े बारह परसेंट बन गया, और ये ये तीन बटा चार है, तीन बटा चार का वैसे ही पचहत्तर परसेंट बन गया। सिंपल बात यार कि भाई इन दोनों को, ये दोनों को पच्चीस परसेंट शेयर आएगा और इस अकेले को पचहत्तर परसेंट शेयर आएगा, जबकि वो कह रहे हैं इनको बराबर आना चाहिए, बराबर नहीं आएगा। इसी बात पे तीन घंटे तकरीबन बहस होती रही। हाँ ठीक है, आप अपने परिवार में जैसे मर्जी बैठे हो, उनका पैसा जैसे मर्जी बांट लो, चाहे एक आदमी ले जाए, चाहे दस लाख दस ले जाए, चाहे कोई भी ना ले, गुरुद्वारे को दे दो, मंदिर को दे दो, जहाँ मर्जी दे दो, लेकिन कागजों के हिसाब से पेमेंट कैसे जानी है, जिस आदमी ने अपने नाम पे रजिस्ट्री करवानी है वो किस तरीके से उनके खाते में पैसा ट्रांसफ़र करेगा, किस तरीके से चेक देगा या ड्राफ्ट देगा, जो भी है वो इस रिकॉर्ड के मुताबिक, जो रेवेन्यू रिकॉर्ड है वो इसके मुताबिक ही उनको पेमेंट करनी पड़ेगी। साढ़े बारह परसेंट इस बंदे को, ए बी सी डी को, साढ़े बारह percent E F G H I को, और पचहत्तर परसेंट में ये सिर्फ ये तीन बंदे। ये क्यों होता है? क्योंकि कई बार किसी का लीगल हेयर में बच्चे कम होते हैं, एक होता है, दो होता है, तो उसको पूरा शेयर चला जाता है। जहाँ पांच बच्चे आ जाते हैं तो वो जो शेयर है पांच में बांटा जाता है, तो इस तरीके से उनको कम मिलते हैं। तो ये सिंपल बात यह है, इस बात में सिर्फ ध्यान रखने वाली बात यही है कि जो हमारे पर थोप रहे थे कि इनकी बराबर बराबर ज़मीन आएगी, तकरीबन तकरीबन तीन तीन सवा तीन तीन मरले कह रहे थे आएगी, क्योंकि पंद्रह को साढ़े तीन से मल्टीप्लाई करो तो चौवन के आसपास पहुंच जाता है, तो वो उस हिसाब से नहीं आएगी, इनको ज़्यादा, इनको छः छः मरले के आसपास आएगी, साढ़े पाँच मरले के पास आसपास आएगी। तो दोस्तों ये छोटी छोटी बातों का आपने ध्यान रखना है। ऐसे काम में यदि ये रजिस्ट्री हो जाए और रजिस्ट्री जिस तरीके से वो कह रहे हो करवा दें, मतलब वैसे तो जो रजिस्ट्री लिखेगा वो देखेगा, हर हर एंगल से देखेगा, लेकिन फिर भी यदि वो किसी तरीके से ये गलत रजिस्ट्री हो जाए तो ये सारी उम्र के लिए पंगे पड़ जाते हैं और आपका पैसा भी फंस जाता है। इसीलिए कहा जाता है मुश्तरी होशियार बास। मुश्तरी होशियार बास का मतलब है खरीदार खुद खबरदार रहे कि उसके साथ ऐसी कोई घटना ना घट जाए जिससे उसके पैसा फंस जाए। सो दोस्तों ये छोटी छोटी बातें हैं, छोटे छोटे टूल हैं, यदि आप इनको फॉलो कर लोगे, इन बातों को का ध्यान रखोगे तो आपके साथ गड़बड़ होने के चांस, आपका नुकसान होने के चांस मिनिमाइज हो जाएंगे। ये मेरा आपके साथ वादा है। छोटी छोटी बातों का ध्यान रखें, बिल्कुल आगे मतलब सीखते जाओ, जो भी जो भी है, जिस तरीके से भी आती है आपके पास कोई कागज़ पत्र आते हैं उनको अच्छे तरीके से पढ़ो, मतलब उसका चिंतन करो, मंथन करो, मत्था मारो उनके साथ। मत्था मारने से पता लग जाता है कि हम कहाँ खड़े हैं। कहीं ना कहीं जहाँ पर कमी होती है तो वो कमी हम दूर कर सकते हैं। यदि हम कमी दूर कर लेंगे तो हमारा नुकसान नहीं होगा, यदि हमारी कमी रह जाएगी तो हमारा नुकसान होना तय है। और फिर एक बार जब हम एज ए परचेजर हमारी पेमेंट अगले के पास चली जाती है तो फिर अगले अपने हिसाब से ही आपके साथ बात करते हैं। जब तक पैसा उनके पास नहीं जाता तब तक आप उनको जो मर्जी बात कहो वो मान जाएंगे, लेकिन जिस दिन पैसा चला गया तो वो अपने टर्म्स पे बातें करेंगे, फिर आपकी शायद बात ना भी माने। और इसमें दूसरी जो सबसे बड़ी कमी है वो छोटी ज़मीन बहुत कम है और बंदे पंद्रह हैं इसमें, पंद्रह बंदे को हैंडल करना ही बड़ी मुश्किल हो जाएगा। तो दोस्तों आज के लिए इतना ही। उम्मीद है ये छोटा सा टॉपिक आपको अच्छा लगेगा, आपकी नॉलेज में इजाफा करेगा। और मिलता हूँ जल्दी नए टॉपिक के साथ। तब तक आप वीडियो को लाइक करके, शेयर करके इसके ऊपर चर्चा कर लेना। आपको चैनल सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल सब्सक्राइब करके घंटी वाला बटन दबा देना। और कोई आपका सवाल हो कमेंट बॉक्स में। Thank you very much. मिलता हूँ जल्दी एक नए टॉपिक के साथ। आप अपना ध्यान रखें, पढ़ते रहें, बढ़ते रहें। पढ़ेगा इंडिया तभी तो बढ़ेगा इंडिया। जय हिंद।